नमस्कार दोस्तों, मैं मंजू हल्द्वानी उत्तराखंड से। दोस्तों, आज की शुरुआत मैं इस खूबसूरत टोकरी से करना चाहूँगी। ये बास्केट मुझे गिफ्ट मिली है और इसमें ढेर सारे मुझे सेकुलेंट मिले हैं। ये देखिए, ढेरों सेकुलेंट मिले हैं। ये बास्केट मेरे एक व्यूअर ने मुझे दी है। उन्होंने जो है घर पर इसको मुझे छोड़ के गए थे और मुझे फिर बाद में मेरी पहचान भी है उनसे, तो ये जो है बाद में उन्होंने मुझे मैसेज किया कि एक टोकरी जो है बास्केट मेरी तरफ से गिफ्ट है। तो बाहर आकर देखा तो मुझे इतना सुंदर गिफ्ट मिला कि जिसकी जिसमें मुझे इतनी खुशी मिली मैं उसके बारे में बता नहीं सकती। आप देखिए इसमें कई तरह के सेकुलेंट लगे हैं। तो आज के वीडियो में मैं आपसे इन्हीं के बारे में बात करूंगी। आज मैं आपको बहुत सारे सेकुलेंट के नाम बताऊंगी जिनको जनवरी फरवरी के महीने में हम कटिंग से तैयार आसानी से कर सकते हैं। दोस्तों, सेकुलेंट इतने आसानी से चलने वाले प्लांट होते हैं कि ये पत्ती से भी तैयार हो जाते हैं, पर पत्ती से तैयार होने में टाइम लगता है। तो इसलिए जो है इनकी छोटी-छोटी कटिंग हम इस समय लगाएंगे तो बहुत अच्छा इनको जो है ग्रोथ होती है। इनमें जो है पानी कम लगता है। इन प्लांट को सर्दियों का मौसम बहुत पसंद होता है। जब भरपूर गर्मी पड़ती है, जब टेम्परेचर जो है 40 से ऊपर पहुंच जाता है, उस समय जो है ये प्लांट बहुत थोड़े परेशान हो जाते हैं। पर इनको भी फिर भी हम मेहनत करके बचा लेते हैं। पर बरसात के मौसम में जब इनकी हम सही तरह से केयर नहीं करते हैं, बारिश का पानी इन पर बराबर पड़ता है, तो कई बार ये प्लांट हमारे गल जाते हैं। सर्दियों में जो है रात के पाले से भी इन प्लांट को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बस दिन की धूप इनको मिल जाए और रात का पाला भी पड़ता रहता है। तो देखिए इनके पत्ते पत्ते जो होते हैं बिल्कुल रेडिश हो जाते हैं। काफ़ी सुंदर, देखिए कितनी सारी वैरायटी के उन्होंने मुझे succulent लगा के दिए हैं। ये देखिए एक वैरायटी ये लगी हुई है, ढेरों वैरायटी हैं। तो मेरा पास जो कलेक्शन है मैं उसमें से बताती हूँ आपको इस समय से इस समय हम कौन-कौन से प्लांट की कटिंग लगा सकते हैं सेकुलेंट की। मैं आपने इस वीडियो के माध्यम से अपने उन व्यूअर को जो है thank you बोलना चाहती हूँ जिन्होंने मुझे इतना सुंदर गिफ्ट दिया है, जिसकी मैं कितनी बार thank you बोलूँ सो कम है। क्योंकि इन प्लांट तो सभी को, हम लोग जो प्लांट लवर होते हैं उनको कुछ चीज़ ऐसी गिफ्ट मिल जाए तो उसमें खुशी का ठिकाना ही नहीं रहता है। इसे रूबी नेकलेस कहते हैं। सर्दियों में देखिए इस तरह से फूल खिलते हैं इन पर पीले पीले, तो बहुत ही सुंदर जो है ये कटिंग से तैयार हो जाता है। इसको भी वही मैंने जैसे बताया कि आप गर्मी में जो है इसको परेशानी होगी, वैसे ही हैंगिंग बास्केट में लगा हुआ काफ़ी सुंदर दिख रहा है। तो मैंने जो है इसको हैंगिंग बास्केट में ही ग्रो कर रखा है। तो ये मुझे काफ़ी पसंद है। मेरे पास सेकुलेंट का बहुत बड़ा कलेक्शन है, मैं आपको एक एक करके सब दिखाती हूँ। दूसरा हम तैयार कर सकते हैं इस समय देखिए स्टिंग ऑफ पल्स। ये भी जो है जिस तरह से रूबी नेकलेस बढ़ता है उसी तरह से बढ़ता है। हैंगिंग बास्केट पर लगाने के लिए भी अच्छा प्लांट है। ये वैसे भी जो है किसी पॉट में लगाएं, जिस जगह लगाएंगे सेकुलेंट तो उस जगह खूबसूरती में चार चांद लगा देते हैं। काफ़ी सुंदर succulent plant है ये भी। रूबी नेकलेस हो चाहे स्टिंग ऑफ पल्स हो, इनके जो हैं आप एक छोटी सी टुकड़ा लेकर इसको खाली बस ऐसे ही ज़मीन में टच कर दीजिए, जो सैंडी सॉइल है उसमें टच कर दीजिए, तो कुछ दिन में जो है वहाँ से रूट्स फॉर्मेशन हो जाता है। तो इससे इसके नए प्लांट बहुत सारे तैयार हो जाते हैं। वैसे भी सेकुलेंट के बहुत सारे प्लांट तैयार करने चाहिए, क्योंकि सेकुलेंट जो होते हैं जितने आसानी से तैयार होते हैं उतनी जल्दी मर भी जाते हैं कई बार थोड़ी सी गलती से। तो इनको जो है हमारे पास जो दूसरे प्लांट तैयार होते हैं तो हमारे पास एक प्लांट ख़त्म होने, क्योंकि ये महंगे भी आते हैं, नर्सरी में भी जो है पचास रुपये से नीचे से कोई प्लांट नहीं मिलता है, अक्सर देखने में यही मिलता है और मुझे बाकी जगह पता नहीं है। तो इसकी जो है एक छोटी सी स्टिंग को हम तोड़ के वहाँ के दाने हटाकर इसको जो है मिट्टी में रख देंगे, थोड़ी सी मिट्टी से दबा देंगे, हल्का सा डाल देंगे उसके ऊपर, तो ये जो है अच्छी तरह तैयार हो जाएगा। दोस्तों ये जो देख रहे हैं आप हरे हरे, इसको ग्रास सिडम कहते हैं, सिडम की वैरायटी होती है। तो ये जो है ग्रीन ग्रा ग्रीन सिडम ग्रास कहते हैं इसको, एक गोल्डन भी आती है। तो ये जो है बस इसका एक टुकड़ा आपने कहीं पर रखना है, कुछ ही दिन में ये बहुत अच्छी ग्रोथ कर लेते हैं। तो ये प्लांट भी आसानी से चलने वाला एक खूबसूरत succulent plant होता है। इसकी छोटी छोटी कटिंग मैंने जो प्लांट लाई थी ये मैंने बाजार नर्सरी से नहीं लिया है, ये भी मैंने कटिंग से ही तैयार किया है। अपने किसी रिलेटिव के यहाँ से मैं इसकी कटिंग लाई थी। तो देखिए कितना अच्छा प्लांट होता है, बहुत आसानी से ये ग्रोथ कर लेगा इस समय। दोस्तों succulent अक्सर आपने छोटे छोटे पॉट में लगे हुए देखे होंगे। succulent के लिए छोटा पॉट इसलिए दिया जाता है कि जिससे कि बड़े पॉट में अक्सर हमसे पानी ज़्यादा गिरता है, ज़्यादा पानी से ये प्लांट पर जो होते हैं ख़राब हो जाते हैं। तो देखिए पहला दिखाऊंगी मैं आपको खूबसूरत फ्लैप जैक। देखिए तो ये साइड से इसके पप्स निकलेंगे, उसी से इसका नया प्लांट तैयार होता है। इनकी ग्रोथ बहुत तेज़ नहीं होती है। सर्दियों में देखिए पूरा रेड हो जाता है इस तरीके से। ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है। तो पानी इनके ऊपर बहुत सोच समझ के देना है हमने, ज़रा सा ज़्यादा पानी होने से ये प्लांट हमारे इतने महंगे महंगे प्लांट जो हैं ख़राब हो जाते हैं। तो इसकी केयर ये है। और गर्मी में, तेज़ गर्मी में इसको ज़्यादा गर्मी से जो होता है ये इनको पत्ते खुद ब खुद गलने आते हैं, उससे बचाना है इनको। बाकी जो है बहुत सुंदर है, देखिए कितना प्यारा लग रहा है। ये फ्लैग जैक कहते हैं इसको, पेडल लीफ भी कहते हैं। कितने बड़े बड़े कई जगह पर तो इसकी ऐसी वैरायटी आती है जिससे पत्ते जो है एक हाथ से बड़े होते हैं। तो ये छोटे वैरायटी वाला है, तो देखिए ये भी बहुत सुंदर लग रहा है। ये देखिए इसे कहते हैं शुभ लगा, इसको लगाना शुभ माना जाता है, ये गोलम सिडम होता है। तो ये भी काफ़ी सुंदर जो है इस समय ग्रोथ कर रहा है। देखिए ये तो इनको भी मैंने छोटे से पॉट में लगा रखा है। हो सके तो इनको मिट्टी के छोटे छोटे पॉट में दीजिए, जब मिट्टी का नहीं है तो प्लास्टिक के पॉट में दे रखा है। दोस्तों ये देखिए बिल्कुल जो है पत्थर जैसा दिखता है, ये कितना सुंदर लगता है। इसको कहते हैं पेचीपोडियम या मून स्टोन। ये भी काफ़ी सुंदर होता है। ये मैं जो मेरे पास लास्ट ईयर था वो कई बार जो है गर्मियों में गल जाता है, मैं फिर ले आती हूँ, मुझे इतना शौक है इनका। तो ये बहुत स्लो ग्रोथ वाले प्लांट होते हैं, ये बहुत तेज़ नहीं बढ़ते। इसको भी छोटे से पॉट में लगा रखा है। जब एक से मेरे पास इसके दो प्लांट हैं। ये देखिए इस तरह की स्टिक निकलती है और इनमें जो है इस तरह की फ्लावरिंग होती है। तो इसको भी मैं हटा दूंगी क्योंकि इसमें जो है मदर प्लांट को ताकत मिलेगी। तो ये देखिए ये भी इस तरह से दिखाई देता है। ये देखिए किसी भी जगह की खूबसूरती को बढ़ाने के लिए प्लांट अपने आप में बहुत यूनिक, बहुत खूबसूरत होते हैं। किसी को गिफ्ट देने के लिए कितने प्यारे लगते हैं ये प्लांट। ये देखिए छोटे से जो है कहीं पर भी रख सकते हैं आप, इंडोर भी प्लेस कर सकते हैं गर्मियों में इनको, और जो है बरसात और सर्दी में इनको बाहर रखिए। तो ये देखिए कितने प्यारा लग रहा है। ये हवर्तिया की वैरायटी है।
ये देखिए इसमें जो है एक ही प्लांट से जो है इसमें से तीन चार मेरे बन गए, तो उनमें मैंने एक नया प्लांट बना लिया है। हबर्थिया बहुत सारी वैरायटी में आता है। देखिए दोस्तों इसमें भी चार पांच बन गए हैं। तो ये जो है बहुत हार्डी होते हैं। इसको तो जो है एक बहुत जिन लोगों जो शुरुआत कर रहे हैं succulent लगाने की, वो लोग भी इसको लगा सकते हैं। तो इससे भी जो है इसको बाहर भी रख देंगे तो कोई सा गर्मी की धूप भी सहन कर लेता है। ये ये गलती बहुत जल्दी नहीं है। पर जो है कुछ ऐसे succulent हैं जो बहुत नाजुक भी होते हैं, जिनमें पानी सभी succulent में भरा होता है, इसलिए जो है इनको भी छोटे छोटे पॉट में नीचे मैंने इसमें जो है आर्टिफिशियल ग्रास रख रखी है, तो बहुत सुंदर लग रहा है। ये देखिए पैचिपेडियम की ही दूसरी वैरायटी, इसने रेड देखिए अपने लीफ बना दी है क्योंकि सर्दियाँ इसको पसंद है। तो देखिए इतना अच्छा लग रहा है ये भी। ये मैंने जो है कटिंग से बना रखा है। इसको मैं कुछ दिन पहले इसकी कटिंग लेके आई थी, उसी कटिंग से इसका प्लांट मैंने तैयार कर रखा है। इसे कहते हैं जेब्रा हवर्थिया। इसमें जो है इस तरह की लाइनिंग होती है, ये लाइनिंग ही इसकी खूबसूरती को बढ़ाती है। तो बहुत सुंदर प्लांट, इसके जो है खुद डिवाइड होता है, डिवाइड होकर इसके नए नए प्लांट बनते रहते हैं। उनमें से ही एक पप्स को निकाल के आप नया प्लांट नया पॉट रेडी कर सकते हैं। दोस्तों ये देखिए ये जेली बीन होती है, इसी तरह से ये बढ़ती रहती है। पहाड़ों में तो इसकी कोई केयर नहीं होती क्योंकि पहाड़ों का टेम्परेचर कम होता है, इनको कम टेम्परेचर पसंद होता है, कम कम टेम्परेचर कम पानी, और मैं ये प्लांट जो है अच्छे चलते हैं। पर जो है हमारे एरिया में कुछ समय के बाद बहुत गर्मी पड़ती है तो कई बार ये जो है गल जाते हैं। तो मैं इस बार लेके आई कहीं से इसकी कटिंग छोटी छोटी, तो एक कटिंग से तैयार हो गया है। देखिए बहुत अच्छा, तो ये कुछ दिन में जो है पूरा पॉट भर देगा। इसे कहते हैं क्रेसुला ओवाटा। ये भी बहुत सुंदर प्लांट होता है। तो एक हार्डी प्लांट होता है ये भी, तो इसको भी मैंने छोटे से पॉट में ग्रो कर रखा है। तो देखिए एक बॉन्साई का लुक लिए हुए कितना सुंदर दिखाई दे रहा है। ये प्लांट जो है सिंगल लीफ से भी तैयार होने वाले प्लांट है, पर बहुत लंबा समय चाहिए इनके लिए। तो हमने जो है इसकी जो साइड से एक प्लांट तैयार हो रहा है कटिंग, इसको अलग करके एक नया प्लांट हम इसका बना सकते हैं। दोस्तों ये देखिए, ये है सभी के जाने पहचाने एचिवेरिया। एचिवेरिया के प्लांट में तो बरसात के मौसम में जहाँ पर आप इसकी पत्ती रखेंगे वहाँ से इसका नया प्लांट तैयार हो जाता है। बहुत हार्डी प्लांट होता है ये, तो ये भी काफ़ी सुंदर इसमें देखिए, पर इसकी जो है छोटा सा बेबी प्लांट साइड से निकल रहा है। देखिए इसको अलग करके हम नया प्लांट इसका तैयार कर सकते हैं। साथ ही जो है जब आपका प्लांट बहुत ग्रोथ कर लेता है, लंबा हो जाता है, तो इसकी कटिंग कर देनी चाहिए। तो नीचे का प्लांट जो है उसमें से नए पप्स बन जाते हैं और जो कटिंग से आप इसका नया प्लांट तैयार कर सकते हैं। ये पेपरोमिया है दोस्तों, ये लीफ से भी तैयार होने वाला और जो है एक इस प्लांट से जो है साइड से एक प्लांट कटिंग करके इसके जो है नीचे की लीव्स को हटा के अगर आप सैंडी सॉइल में लगाते हैं तो इसकी भी कटिंग इस समय बहुत आसानी से तैयार हो जाती है। पेपरोमिया जो है वेरीगेटेड वैरायटी और इस तरह की ग्रीन वैरायटी दोनों मिलता है। तो ये भी जो है एक खूबसूरत succulent होता है, इसको भी हम कटिंग से इस समय तैयार कर सकते हैं। ये देखिए, ये भी हवर्तिया की वैरायटी को बहुत साल पहले मैं लाई थी इसको, तो तब से मेरे पास ये प्लांट बना हुआ है। तो ये जो है इतने सारे बेबी प्लांट प्रोड्यूस करता है कि किसी भी इसकी प्लांट की कटिंग को साइड से एक बेबी प्लांट को अलग करके आप एक नया पॉट में रेडी कर सकते हैं। तो ये भी काफ़ी सुंदर एक succulent plant है जिसको कि जो हवर्तिया की ही वैरायटी में आता है ये, पर ये ज़्यादा नाजुक होते हैं उस हवर्तिया की अपेक्षा।
दोस्तों ये ब्रायोफाइलम है, देखिए तो इसमें जो है ये पत्थर चट्टा की ही वैरायटी होती है और इस तरह के जो है इसमें सेटेड होते हैं। इसको भी जो है हम साइड से एक ब्रांच इसकी तोड़ के नया प्लांट आसानी से रेडी कर सकते हैं। ये देखिए इस तरह से पेंसिल जैसा नुकीला जो है ये सिनोसिया होता है। तो ये भी जो है इसकी एक ब्रांच को तोड़कर इसके पत्ते हटा के, वही मेथड है, अगर इसको एलोवेरा जेल में डिप कर देंगे तो और भी आसानी से लग जाता है। तो ये भी बहुत सुंदर एक सेकुलेंट है जिसको हम लगा सकते हैं इस समय। दोस्तों ये खूबसूरत succulent जो है डोंकी टेल कहलाता है, बहुत नाजुक होता है। एक छोटे से जो इसके दाने से भी ये प्लांट तैयार हो जाते हैं, पर बहुत समय लगता है। इसलिए जो है इसकी एक इसको तोड़कर नीचे की पत्तियां हटाकर इसको बनाया जा सकता है नया प्लांट। तो इस समय इनकी ग्रोथ बहुत तेज़ हो जाएगी। ये खूबसूरत succulent plant दोस्तों ये है गोल्डन सिडम की वैरायटी। इसको भी जो है ये बहुत हार्डी succulent होता है, इसको जो है कम पानी दीजिए। तो इसकी भी छोटी सी इतना सारा फैल गया है कि इसकी जो है हमें खुद ही क्लोनिंग करनी पड़ती है। तो जो है इसमें ऊपर से हम प्लांट को जैसे मैंने हैंगिंग बास्केट में लगा रखा है तो बहुत सारी ब्रांचेज लटक रही हैं, तो इसको थोड़ा एक शेप में रखने के लिए कट करके जो है हम इसकी एक ब्रांच तोड़ेंगे। वैसे भी नाजुक होते हैं, पत्तियों से तैयार हो जाने वाले हुए, तो इसको तोड़ के जो है नीचे पत्तियाँ हटा के इसके नया प्लांट हम आसानी से रेडी कर सकते हैं। अब जो है दोस्तों ये है अरेबियन आईवी, ये भी बहुत सुंदर succulent plant है। इसकी भी जो है आप एक डंडी तोड़िए और नीचे पत्ते हटाकर इससे हम इस समय नए प्लांट तैयार कर सकते हैं। बिल्कुल फ्लैशी फ्लैशी लीफ होती है, इनमें पानी भरा होता है, गूदे में जेल, इनके पत्तियों में जेल भी होता है। तो बहुत ही आसानी से इस समय इस प्लांट को हम लगा सकते हैं। तो दोस्तों इसके अलावा देखिए इसमें भी जो लगा रखी सीडम की वैरायटी, इसको भी जो है छोटी सी इसको तोड़ के इनको हटाकर इनके नीचे की पत्तियां हटाकर इसको भी रखेंगे जहाँ पर तो ये ग्रोथ करने आती हैं। तो इसमें जो है बहुत सारी वैरायटी के जो लगे हैं इनमें भी हम जो है साइड से प्लांट्स निकाल के तैयार कर सकते हैं, या प्लांट की जैसे ये हाइट पकड़ लेगा तो बीच में से कट करके नया प्लांट तैयार कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ आपको आज का वीडियो पसंद आएगा और मुझे जो गिफ्ट मिला है वो भी बहुत आपको अच्छा लगा होगा। फिर मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।